नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। Mission DSSSB PGT 2020 इतिहास भाग चौरासी में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, कौन भारतीय सूफी संत मुजहिद कहलाता था? तो इसका आंसर होगा डी शेख अहमद सरहिंदी। शेख अहमद सरहिंदी जो एक कट्टर मुसलमान थे और अपने सिद्धांतों के कारण इनको जो है मुजहिद कहा जाता था शेख अहमद सरहिंदी को। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्नलिखित में से किसका निधन वाराणसी में हुआ था? तो किसका निधन वाराणसी में हुआ था? तो बल्लभाचार्य का निधन जो है वाराणसी में हुआ था। यानी कि बल्लभाचार्य का जन्म वाराणसी में ही हुआ था और इनका निधन भी वाराणसी में ही हुआ था, यानी जन्म और मृत्यु दोनों वाराणसी में है बल्लभाचार्य। क्वेश्चन नंबर तीन है, कामरूप में वैष्णव धर्म का किसने प्रवर्तन किया? कामरूप में, तो कामरूप में वैष्णव धर्म का प्रवर्तन किया था शंकर देव ने। क्वेश्चन नंबर चार है, इल्मे इलाही मुहम्मदी नामक रहस्यवादी सिद्धांत का प्रतिपादन किस सूफी संत ने किया था? तो ये सूफी संत का नाम पूछ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ख्वाजा मीर दर्द। ख्वाजा मीर दर्द। क्वेश्चन नंबर पांच है, कबीर और नानक के संबंध, संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कूट इसमें सही है। अब देखिए कबीर और नानक की तुलना की गई है और इसमें विचार करना है कौन कौन कूट इसमें सही है ऑप्शन के अनुसार। देखिए पहला दिया इसमें, उनके विचार भक्ति तथा सूफी दोनों परंपराओं से लिए गए थे। उनके मीन्स कबीर के, तो ये सही है। दूसरा है, वे ग्रामीण जनता की भावनाओं के अभिव्यक्त करते थे। दोनों लोग जो है ग्रामीण जनता की ओर ज़्यादा अग्रसर थे या इनकी सोच ग्रामीण जनता की ओर ज़्यादा थी।
तो व्यक्त करते थे, ये भी सही है। तीसरा है, उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता के प्रभावशाली प्रयास किए, कबीर का भी और नानक का भी। मेन उद्देश्य था हिंदू मुस्लिम को एकता बनाए रखने के लिए प्रभावशाली प्रयास किए थे, ये भी सही है। चौथा है, उनके अनुयायियों ने स्वतंत्र धार्मिक समाज स्थापित किए। उनके मीन्स कबीर के और नानक के जो अनुयायी थे, एक प्रकार से स्वतंत्र धार्मिक समाज स्थापित किए, ये भी सही है। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा सी, एक दो तीन चार सही, यानी सभी सही है। क्वेश्चन नंबर छः है, वे चिश्ती संत कौन थे जिनके प्रति शिहाबुद्दीन गोरी बहुत अनुकूल था? तो वे चिश्ती संत कौन थे? तो वह थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। क्वेश्चन नंबर सात है, रामायण का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो रामायण का फारसी अनुवाद किया था अब्दुल कादिर बदायूनी ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, किस मुगल सम्राट ने दीवान वजीरात ए कुल नाम से नए पद का गठन किया था? तो वह शासक था मुगल सम्राट अकबर। यानी दीवान वजीरात ए कुल के नाम से एक नया पद गठन किया जो अकबर के समय में हुआ था ये। क्वेश्चन नंबर नौ है, मिर्जा राजा जय सिंह द्वारा सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर के घेरे के समय निम्न में से कौन सा यात्री उपस्थित था? तो ये निम्न में से कौन सा यात्री उपस्थित था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी बर्नियर। बर्नियर था उस समय। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म ठीक सुमेलित है, यानी कौन सा युग्म इसमें सही है? तो ये सही है, आंसर होगा ए अमीर हाजिब। दरबारी शिष्टाचार को कहा जाता था अमीर हाजिब। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पद शाहनामा का लेखक कौन है? पद शाहनामा, तो पद शाहनामा का लेखक है अब्दुल हमीद लाहौरी। क्वेश्चन नंबर बारह है, हुमायूं के मकबरे में कुछ बादशाह और शहजादे दफनाए गए थे, ठीक संख्या क्या है? इनकी ठीक संख्या है छः, छह लोग थे इसमें। अब देखिए छह कौन कौन थे इसमें।
एक तो हुमायूं था, हुमायूं के अलावा दारा शिकोह, रफीउद्दौला, रफीउद्दरजात, बहादुर शाह जफर के दो पुत्रों को इसमें दफनाया गया था। टोटल छह लोग थे इसमें। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित है? इसमें कौन सही सुमेलित है ये पूछा गया है। पहला, अकबर का मकबरा कहाँ पर है? अरे सॉरी, बाबर का काबुल में, तो सही है। दूसरा, अकबर का कहाँ पर है मकबरा? फतेहपुर सीकरी, ये गलत है। अकबर का फतेहपुर सीकरी नहीं है, सिकंदरा में है। इसका अगर पूछता है तो सिकंदरा में है। जहांगीर का मकबरा कहाँ पर है? तो जहांगीर का मकबरा जो है लाहौर में, ये सही है। बहादुर शाह जफर का मकबरा कहाँ पर है? इसमें दिया दिल्ली, तो दिल्ली गलत है। बहादुर शाह जफर का मकबरा अगर देखा जाए तो कहाँ पर है? रंगून में इनको दफनाया गया था। यानी कि इसमें आंसर आपका हो जाएगा डी, एक और तीन इसमें केवल सही है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित मुगल चित्रकारों में से कौन व्यंग चित्र का विशेषज्ञ था? व्यंग चित्र का, तो वह चित्रकार था बसावन। आंसर हो जाएगा बी, बसावन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, मुगल शैली की चित्रकला की प्रकृति धर्मनिरपेक्ष एवं अभिजात वर्गीय है। इसमें से कौन सही नहीं है ये बताना है आपको। तो ये तो सही है, पहला पहला सही है इसमें, इसलिए इसमें नहीं पूछा तो नहीं वाला आंसर देना है। मुगल चित्रकारों ने भारतीय राष्ट्रीय जीवन का चित्रण किया है, गलत है। तीसरा दिया है, मुगल सम्राट शाहजहां ने चित्रकला को हतोत्साहित किया, ये भी गलत है। यानी कि दो और तीन इसमें गलत है, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किस बादशाह को उसकी मृत्यु के बाद आधिकारिक तौर पर अर्श आसियानी स्वर्ग में रहने वाला कहा गया? तो वह बादशाह था अकबर। आंसर हो जाएगा ए, अकबर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मुगल काल के किस यानी निम्नलिखित मकबरे में प्रथम बार पितुद्रा का प्रयोग मिलता है? तो ये मिलता है एतमादुद्दौला के मकबरे में। ये नूरजहां ने बनवाया था, इनके पिता का नाम था एतमाद, उन्हीं के नाम पर।
क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से कौन मुंतखब उल लुबाब का लेखक था? मुंतखब उल लुबाब का लेखक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, खफी खां। क्वेश्चन नंबर 19 है, वह मुगल सम्राट जिसका दो बार अभिषेक हुआ था कौन था? तो वह था औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर 20 है, जेम्स प्रथम के दूत के रूप में सर टॉमस रो को कितने समय तक जहांगीर के दरबार में रहा? ये जहांगीर के दरबार में रहा था तीन वर्षों तक, यानी तीन वर्ष तक। 1615 में आया था और फिर 1618 तक रहा था ये, 1618 के अंत तक। क्वेश्चन नंबर 21 है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया था? तो ये अधिकार किया था 1510 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पुर्तगालियों के अधिकार में नहीं था? तो वह स्थान था मछलीपट्टनम। मछलीपट्टनम जो है पुर्तगालियों के अधिकार में नहीं था। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारत में पुर्तगालियों के प्रति अरब व्यापारियों की क्या प्रतिक्रिया थी? तो भारत में पुर्तगालियों के प्रति अरब व्यापारियों की प्रतिक्रिया क्या थी? तो अरब जो है पुर्तगाली के विरोधी थे। क्वेश्चन नंबर 24 है, भारत के किस क्षेत्र में डच लोगों ने अपनी प्रारंभिक फैक्ट्रियों की स्थापना की? तो वह क्षेत्र है गुजरात और बिहार में। क्वेश्चन नंबर 25 है, अंग्रेजों को सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया? तो अंग्रेजों को सुनहरा फरमान प्रदान किया गया था 1632 ईस्वी में। 1632 ईस्वी में गोलकुंडा के सुल्तान से सुनहरा फरमान प्राप्त हुआ था। सुनहरा फरमान से तात्पर्य होगा बंदरगाहों पर जो है स्वतंत्र व्यापार का अधिकार दे दिया गया था अंग्रेजों को। क्वेश्चन नंबर 26 है, चार्ल्स द्वितीय द्वारा बंबई ईस्ट इंडिया कंपनी को कब हस्तांतरित किया गया? तो ये हस्तांतरित किया गया था सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 27 है, वह मराठा वीरांगना जिसने मराठा शक्ति को मुगलों के आक्रमण से बचाई थी, तो वह थी ताराबाई। क्वेश्चन नंबर 28 है, शिवाजी के काल में परराष्ट्र मामलों के अधिकारी मंत्री की क्या संज्ञा थी? तो अधिकारी मंत्री की क्या संज्ञा थी? तो परराष्ट्र यानी विदेश मंत्रालय के मंत्री अधिकारी को कहा जाता था सुमंत, सुमंत पद।
क्वेश्चन नंबर उनतीस है, अंग्रेजों ने मराठों के साथ सूरत की संधि कब हस्ताक्षर किए? तो सूरत की संधि पर हस्ताक्षर हुआ था 7 मार्च 1775 ईस्वी को। अंग्रेजों के बीच और मराठा सरदार जो हस्ताक्षर किए थे, जिनका नाम था रघुजी भोसले। क्वेश्चन नंबर तीस है, अठारह ईस्वी के उपरांत किस क्षेत्र को ब्रिटिश भारत के अधीन लाया गया था? अठारह के उपरांत किस क्षेत्र को ब्रिटिश भारत के अधीन लाया गया था? तो ब्रिटिश भारत के अधीन लाया गया था अठारह के उपरांत, तो वह था ऊपरी बर्मा को। ऊपरी बर्मा को लॉर्ड डफरिन के समय ऊपरी बर्मा। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।